नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand नियोजन नीति 2016 कोर्ट ने बताया असंवैधानिक। सुप्रीम कोर्ट ने Jharkhand हाई कोर्ट के उस फैसले को सही ठहराया है जिसमें हाई कोर्ट ने राज्य सरकार की 2016 की नियोजन नीति को असंवैधानिक ठहराते हुए रद्द कर दिया था। शीर्ष अदालत ने राज्य स्तर पर कॉमन मेरिट लिस्ट बनाने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि खूंटी के शिक्षक सत्यजीत कुमार एवं अन्य की ओर से सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर कर Jharkhand हाई कोर्ट के 21 सितंबर 2020 के फैसले को चुनौती दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट में प्रार्थी सत्यजीत कुमार व अन्य की ओर से एसएलपी दायर की गई थी। इसमें Jharkhand हाई कोर्ट के 21 सितंबर 2020 के आदेश को चुनौती दी गई। हाई कोर्ट की लार्जर बेंच ने 21 सितंबर 2020 को राज्य सरकार की नियोजन नीति व हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति विज्ञापन को चुनौती देने वाली याचिका पर फैसला सुनाते हुए नियोजन नीति को असंवैधानिक बताते हुए निरस्त कर दिया था। Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र में हंगामा से बीजेपी के चार विधायक सस्पेंड। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र चल रहा है। मंगलवार को सदन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के इस्तीफे की मांग को लेकर विपक्ष ने जबरदस्त हंगामा किया। बीजेपी विधायक भानु प्रताप शाही, ढुल्लू महतो, जयप्रकाश पटेल और रणधीर सिंह चार अगस्त तक निलंबित किए गए हैं। सदन में हंगामा थमने का नाम नहीं ले रहा था। आखिरकार स्पीकर ने इन्हें सदन से बाहर करने का आदेश दिया है। बता दें, Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के दूसरे दिन सोमवार को भी कैश कांड में कोलकाता पुलिस द्वारा गिरफ्तार विधायकों को लेकर सदन में चर्चा तेज थी। विधायक दबे छुपे इस पर चर्चा कर रहे थे। कांग्रेस की विधायकों पर विशेष निगाहें थी। किसानों की मददगार है साथी प्रोड्यूसर योजना। किसानों को आर्थिक रूप से स्वावलंबी बनाने के लिए नाबार्ड द्वारा शुरू साथी प्रोड्यूसर योजना काफ़ी लोकप्रिय हो रही है। इसके तहत किसानों के समूह का कंपनी बनाकर उन्हें शेयर जारी किया जाएगा। हर किसान को दो दो हज़ार रुपये देकर सदस्य बनना होगा। बदले में उन्हें दो दो हज़ार रुपये का अतिरिक्त शेयर नाबार्ड की राशि दे दी जाएगी। पूरे समूह को पंद्रह लाख रुपए का अनुदान भी मिलेगा। बता दें, नाबार्ड के डीडीएम रवि लोहानी ने बताया है कि धनबाद जिला में निरसा एवं गोविंदपुर प्रखंड में किसान साथी प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड के नाम से समूह बनाया जा चुका है। गोविंदपुर प्रखंड के पाथुरिया पंचायत के बरमसिया गांव में इसका कार्यालय खुला है। गोविंदपुर में 30 जुलाई तक इस समूह से 410 किसान भी जुड़ चुके हैं। Jharkhand सरकार की चेतावनी, सामान्य स्कूल में उर्दू शब्द जोड़ा तो होगी कार्रवाई। Jharkhand के सामान्य सरकारी स्कूलों में साप्ताहिक छुट्टी को बदलकर शुक्रवार करने व उर्दू शब्द जोड़ने का मामला तूल पकड़ा था। बता दें, अब इस मामले पर सरकार ने चेतावनी जारी कर दी है। दरअसल स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव ने सभी जिलों को डीसी को पत्र लिखकर कार्रवाई करने की चेतावनी दी है। सचिव ने लिखा है कि निर्देश को क्रियान्वित करने में यदि किसी भी व्यक्ति विद्यालय प्रबंधन या अन्य बाधा उत्पन्न करते हैं तो दोषी मानते हुए कार्रवाई की जाए। अधिसूचित उर्दू विद्यालय को छोड़कर जिन विद्यालयों में उर्दू शब्द जोड़ा गया है, उनके नाम में से अविलंब उर्दू शब्द हटाया जाए। साप्ताहिक अवकाश अधिसूचित उर्दू विद्यालयों को छोड़कर शुक्रवार की जगह रविवार को हो। मध्याह्न भोजन का संचालन रविवार को नहीं होगा। सरायकेला कस्तूरबा विद्यालय में सत्रह संक्रमित, टीम करेगी जांच। Jharkhand के सरायकेला जिले में सोमवार को कोरोना ब्लास्ट हुआ है। बता दें, नीमडीह कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में सत्रह संक्रमित मरीज पाए गए हैं। सभी को क्वारंटीन किया गया है। सरायकेला जिला में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर बयालीस हो गई है। मेडिकल टीम कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय का दौरा करेगी। पारा शिक्षकों की तरह बीआरपी सीआरपी होंगे अस्थायी। पारा शिक्षकों की तरह समग्र शिक्षा अभियान के तहत ही कार्यरत प्रखंड साधन सेवी तथा संकुलन साधन सेवी भी अस्थायी होंगे। इनकी भी सेवा शर्त नियमावली बनेगी। राज्य सरकार ने मंगलवार को विधानसभा में विधायक विकास कुमार मुंडा के सवाल के जवाब में यह जानकारी दी है। राज्य सरकार के अनुसार बीआरपी सीआरपी सेवा शर्त नियमावली के गठन के लिए विभागीय समिति गठित की जा रही है। यह समिति दूसरे राज्य में लागू व्यवस्था का अध्ययन कर नियमावली का प्रारूप तैयार करेगी। विभागीय समिति द्वारा नियमावली का प्रारूप सौंपे जाने के बाद उस पर सक्षम पदाधिकारी जैसे विधि, कार्मिक, वित्त तथा कैबिनेट की स्वीकृति लेकर यथोचित निर्णय लिया जाएगा। पंकज मिश्रा का बिहेवियर चेंजेज की शिकायत। मनी लॉन्ड्रिंग और अवैध खनन के आरोप में ईडी की गिरफ्त में आने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा का अब बुरा हाल हो गया है। ईडी लगातार उससे पूछताछ कर रही है। ईडी उसे दो बार रिमांड पर ले चुकी है। इस बीच उसकी तबीयत खराब हो गई तो उसे Ranchi रिम्स में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। बता दें, अब खबर है कि उनकी हालात ठीक नहीं है। उनका इलाज कर रही डॉक्टरों की टीम मंगलवार को बैठक हुई। मेडिकल बोर्ड ने पंकज मिश्रा के बिहेवियर चेंजेज को देखते हुए मनोचिकित्सक से इलाज कराने की सलाह दी है। Jharkhand में पाँच अगस्त को तख्ता पलट की थी तैयारी। Jharkhand में इस समय कांग्रेस सबसे बुरे दौर से गुजर रही है। कुल 18 विधायकों वाली कांग्रेस पार्टी के 14 विधायक ऐसे हैं जो पाला बदलने की तैयारी में थे। ऐसे में हेमंत सोरेन सरकार के लिए खतरे की भी घंटी बताई जा रही है। अगर कांग्रेस के तीन विधायक बंगाल के हावड़ा में गिरफ्तार नहीं होते तो 5 अगस्त को Jharkhand में सत्ता परिवर्तन की पटकथा लिखी जा चुकी थी।
बता दें, यह विधायक असम के गुवाहाटी में सौदेबाजी कर रहे थे। वहीं से Jharkhand में नई सरकार की पटकथा लिखी जा रही थी। विधायकों के पकड़े जाने के बाद अब ऑपरेशन Jharkhand पर विराम लग गया है, लेकिन यह अस्थायी विराम नहीं है। हर दिन जिस तरह से नए नए खुलासे हो रहे हैं, उससे यह तय माना जा रहा है कि कांग्रेस में बड़ी टूट हो सकती है। यह टूट हेमंत सोरेन सरकार का भविष्य तय करेगी। बोकारो के गोमियो में हाथियों का झुंड ने 18 घर ध्वस्त किया। बोकारो जिले में घुस आए जंगली हाथियों ने जमकर उत्पात मचाया है। तकरीबन 18 घर उन्होंने ध्वस्त कर दिए। यह मामला गोमियो प्रखंड के पचमो पंचायत का है। यहाँ झुमरा पहाड़ की तलहटी में बसे पुराना पानी गांव में बीती रात हाथियों का झुंड घुस आया। बताया जाता है कि इस झुंड में 15 से 20 हाथी हैं। हाथियों के इस झुंड ने ग्रामीणों के घरों को तहस नहस कर दिया। हाथियों ने घर में रखे चावल, गेहूं आदि सारे अनाज चट कर गए हैं। शिक्षा मंत्री को निमोनिया की दवा देते ही स्वास्थ्य में सुधार। चेन्नई के एमजीएम हॉस्पिटल में भर्ती शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की स्थिति में सुधार हुआ है। वायरल निमोनिया की दवा शुरू होते ही सांस लेने की समस्या और ऑक्सीजन सेचुरेशन की स्थिति ठीक हुई है। इलाज कर रहे फेफड़ा ट्रांसप्लांट विशेषज्ञ डॉक्टर अपार जिंदल ने बताया है कि चेन्नई आने के बाद उनके स्वास्थ्य की पूरी जांच की गई और रिव्यू किया गया। जांच में स्पष्ट हो गया है कि वायरल निमोनिया की समस्या है जो माइल्ड है। ऐसे में ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। कृत्रिम ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है। एक सप्ताह बाद दोबारा उनके स्वास्थ्य का रिव्यू किया जाएगा, जिसके बाद अस्पताल से छुट्टी कर दी जाएगी। धन्यवाद।